Canada immigration की तीन इंपॉर्टेंट अपडेट है और तीनों ही सेक्टर इंपॉर्टेंट है। पहला है जो टेम्परेरी रेजिडेंट है, चाहे वो विजिटर है टूरिस्ट है, वो हो गए। उसके बाद आ गया स्टूडेंट और इनका अल्टीमेट गोल होता है कनाडा की परमानेंट रेजिडेंसी लेना। कनाडा की पीआर एक तरफ तो गवर्नमेंट कह रही है कि टफ हो गई है, एक तरफ गवर्नमेंट कह रही है कि हमने पहले से ज़्यादा पीआर स्मूथ कर दी है, एक तरफ गवर्नमेंट कह रही है कि हमें स्टूडेंट्स की ज़रूरत है, एक तरफ गवर्नमेंट कैप लगा रही है, एक तरफ गवर्नमेंट ने वर्क परमिट बंद कर दिया है, एक तरफ government work permit still flag poling के जरिए दे रही है। तीन इंपॉर्टेंट अपडेट है हर एक कैटेगरी के लिए। आने वाले दिनों में अगर कनाडा जाना है, जो ऑलरेडी विद इन कनाडा हो, एप्लीकेशन लगी हुई है, बहुत ही ज़रूरी है आप सभी के लिए। वीडियो स्टार्ट करने से पहले हमेशा की तरह मेरी रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना। किसी भी तरह की वीज़ा फाइलिंग में हेल्प चाहिए या अपनी एप्लीकेशन प्रोसेस करवाना चाहते हो तो नंबर यहाँ पर फ्लैश कर रहा है, आप हमें कॉन्टेक्ट कर सकते हो। रिजल्ट एक ऐसा वर्ड है कि जब रिजल्ट किसी चीज़ का आता है, चाहे वो पॉजिटिव हो चाहे वो नेगेटिव हो, हर एक बंदा जब अपने एफर्ट करता है तो रिजल्ट के लिए वेट करता है। सेम चीज़ वीज़ा प्रोसेसिंग में, किसी ने स्टूडेंट वीज़ा अप्लाई किया है, किसी ने विजिटर किया है, किसी ने परमानेंट रेजिडेंसी अप्लाई की है, किसी ने वर्क परमिट अप्लाई किया है। कनाडा की जो एप्लीकेशन है, कनाडा की ओवरऑल पॉपुलेशन है जो, उसका आठ परसेंट तो कनाडा बैकलॉग में एप्लीकेशन रखा है। फॉर एग्जांपल अगर कनाडा की जो ओवरऑल पॉपुलेशन है, मैं एग्जांपल दे रहा हूं एक, इससे ज्यादा भी हो सकती है कम भी हो सकती है, that's a different scenario. Canada में ओवरऑल 24 लाख से प्लस एप्लीकेशंस हैं जो लगी हुई हैं इस समय हर एक कैटेगरी की, चाहे वो स्टूडेंट है, चाहे वो विजिटर है, चाहे वो सिटीजनशिप की एप्लीकेशन है, चाहे वो वर्क परमिट की एप्लीकेशन है, सभी कैटेगरी की एप्लीकेशन इंक्लूड करके टोटल ओवरऑल इन्वेंट्री है जो कनाडा की, वो twenty four lakh twenty thousand and eight hundred application. इतने बड़े नंबर्स में कनाडा में एप्लीकेशन पड़ी हैं और डिफरेंट डिफरेंट जगह में जो उनके बैठे हैं वीजा ऑफिसर, वो इनको प्रोसेस कर रहे हैं। अब इनमें आपकी एप्लीकेशन भी है। यहां पर दो तरह से एप्लीकेशन प्रोसीड हो रही है सभी की, हर एक कैटेगरी की बात कर रहा हूं। तेरह लाख बयालीस हजार पांच सौ जो एप्लीकेशन है, जो पूरी एप्लीकेशन मैंने बताई है, उसका 55% है जो सर्विस स्टैंडर्ड में जो प्रोसेसर है, जो प्रोसेसिंग टाइम एवरेज चल रहा है, उसमें तेरह लाख जो लोग हैं उनके रिजल्ट आ रहे हैं, चाहे वो टीआरवी के हैं, चाहे वो कह रहे हैं पीआर की एप्लीकेशन है, किसी भी कैटेगरी की एप्लीकेशन है। दस lakh seventy eight thousand दस लाख अठहत्तर हज़ार एप्लीकेशन है जो वो बैकलॉग में चली गई है। वो टीआरवी की है, वो स्टूडेंट की है, वो विजिटर की है। तो 45 परसेंट के करीब जो एप्लीकेशन है वो बैकलॉग में चलेगी और उनका जो रिजल्ट आने का टाइम है वो कोई भी नहीं बता सकता, कोई भी नहीं। किसी की पीआर की एप्लीकेशन सिक्स मंथ में क्लियर हो रही है, किसी को दो साल हो गए वेट करते को, किसी का स्टूडेंट वीजा बीस दिन में आ रहा है, किसी के चार मंथ हो गए, किसी का विजिटर वीजा दस दिन में आ रहा है और किसी का जो वो है विजिटर वीजा है वो सात सात आठ आठ मंथ से पेंडिंग पड़ा है। तो ओवरऑल ये सिनेरियो कनाडा की जो एप्लीकेशन है। अब आप अगर आपने अप्लाई करनी है, इन डाटा को जरूर देखिए और उस हिसाब से अपना ट्रैवल प्लान लगाइए, उस हिसाब से अपना स्टूडेंट वीजा का इंटेक चूज कीजिए, उस हिसाब से अपना वर्क परमिट लगाएँ और उसी हिसाब से जो अपनी पीआर की एप्लीकेशन है वो लगाएँ, क्योंकि बैकलॉग बहुत ज्यादा है और एप्लीकेशन के रिजल्ट आने वाले दिनों में और भी डिले हो सकती है। ये तो ओवरऑल सिनेरियो एप्लीकेशन का। दूसरा सबसे बड़ा जो अपडेट है वो स्टूडेंट के लिए, इंटरनेशनल जो स्टूडेंट्स है, करंट सिनेरियो क्या चल रहा है, कैसे वीजा आ रहे हैं। कनाडा ने रिसेंटली एक अपडेट दी थी जिसमें उन्होंने बताया कि आपको पता है कि four lakh eighty five thousand overall visa issue करने इंटरनेशनल स्टूडेंट्स को इस साल कनाडा के लिए, चाहे वो कहीं से भी हो, इंडिया से हो, चाइना से हो, वर्ल्ड से कहीं भी अप्लाई कर रहे हैं, तो four lakh eighty five thousand student Canada ने बुलाना है। जुलाई तक Canada two lakh seventy eight thousand के करीब स्टूडेंट्स को बुला चुका है। अब जो कुछ रिमेनिंग मंथ बचे हैं तो एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि नियर अबाउट डेढ़ लाख के करीब जो कनाडा इंटरनेशनल स्टूडेंट्स है उनको बुलाएगा। तो ऐसे में इन्वेंट्री उनकी भी बहुत ज्यादा है। तो ऐसे में अगर आपने अप्लाई करना है तो आप अपना इंटेक है जो नेक्स्ट ईयर का अप्लाई करें और आपकी एप्लीकेशन को थोड़ा सा डिले कर ले, क्योंकि सप्लाई और डिमांड की गेम है। जब ज्यादा एप्लीकेशन जाती है वहां पर डिमांड कम है तो आपको पता है सक्सेस रेट फ्लक्चुएट होता है, क्योंकि आपने thousand of the dollar invest करनी है, तो इस चीज को ध्यान में रखिए। और ओवरऑल जिनकी एप्लीकेशन लगी हुई है, इन्वेंट्री में काफी ज्यादा एप्लीकेशन है, उनमें से कनाडा ने स्टूडेंट का जो डेढ़ लाख के करीब जो वीजा है वो इश्यू करना है इस साल के कोटा के लिए। और दूसरी ओर जो क्यूबिक के इमिग्रेशन मिनिस्टर हैं उनका बयान ये आ रहा है कि आने वाले दिनों में इमिग्रेशन का जो टारगेट है हमारा वो हम कट करने वाले हैं, क्योंकि फ्रेंच लोगों की जो हमें ज़्यादा ज़रूरत है, जो लोग फ्रेंच बोल सकते हैं, क्योंकि हमारी जो प्रोविंस है इस आधार के ऊपर चलती है। उनकी जो रिसेंटली एक इंटरव्यू सोशल मीडिया के ऊपर वायरल हो रही है उसका न्यूज़ भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप देख सकते हो। एक तरफ तो बिलियन डॉलर की इंडस्ट्री है, स्टूडेंट हमें चाहिए, एक तरफ कोटा कम हो रहा है और वीजा कम हो रहे हैं और हमें स्टूडेंट नहीं चाहिए। दोनों चीजों में कनाडा गवर्नमेंट का ट्विन फेस आपको दिख रहा है। इसके बाद आगे जो सभी का ड्रीम होता है, जैसे मैंने पहले टीआरवी की बात कर ली, स्टूडेंट की बात कर ली, अल्टीमेट गोल सभी का परमानेंट रेजिडेंसी होता है। अब वहां पर भी हमेशा से सुनते आ रहे हैं आप सभी भी, हम भी बताते आ रहे हैं कि कनाडा को इमिग्रेंट्स की लोड़ है, इतनी ज्यादा बड़े नंबर्स में जो पॉपुलेशन है वो रिटायर होनी है, हर साल कनाडा को इमिग्रेशन की लोड़ है। कनाडा ने कैनेडियन एक्सपीरियंस क्लास के जो ड्रॉ है काफी टाइम बंद रखे, फिर कनाडा ने इस साल के मिड में वो ड्रॉ री इंट्रोड्यूस कर दी और जब भी ड्रॉ आता था तीन हज़ार, चार हज़ार लोगों को इनविटेशन टू अप्लाई मिलता था और कहीं ना कहीं लोगों ने ये चीज़ सोच लिया था कि आने वाले पाँच सात मंथ में चीज़ें बैक टू नॉर्मल हो जाएंगी, जिन्होंने thousand of the dollar spend किए हैं कनाडा में। बट जो रिसेंटली ड्रॉ हुआ वहाँ पे सभी शॉक हो गई, क्योंकि कनाडा ने 500 लोगों को इनविटेशन भेजा और कट ऑफ काफ़ी ज़्यादा था, 530 के प्लस था। आप बिलीव कर सकते हो कि अगर आप सीएलबी लेवल अच्छा भी अचीव करते हो, आपके पास कनाडा की एजुकेशन भी है, आपके पास वर्क एक्सपीरियंस भी है, आपके सिबलिंग्स भी है, तब भी आप इस टारगेट को मीट नहीं कर पाते। और कनाडा ने अभी तक जो ड्रॉ है उनमें जो गिनती है वो काफ़ी ज़्यादा ऊपर रखी थी, बट आने वाले दिनों में मोस्ट ऑफ द जो स्टूडेंट है नवंबर या दिसंबर में उनका वर्क परमिट एक्सपायर होने वाला है। इसको देखते हुए हो सकता है कि जो उन्होंने ड्रॉ है वो स्लो कर दिए हैं या उनके पास इस साल का कोटा भी कम हो सकता है। इसके पीछे मल्टीपल रीजंस हो सकते हैं, बट ओवरऑल वीडियो का सिनेरियो ये है कि चीज़ें डे बाय डे टफ हो रही हैं क्योंकि कंपटीशन ज़्यादा है, इसीलिए भी पीआर टफ हो रही है। तो अगर आपने कनाडा अप्लाई करना है, ठीक है, आप अपना प्लान बना के आए, चाहे आपने एज ए विजिटर आना है, यहाँ पर आपने देखना है कि आगे मेरा क्या स्कोप है, चाहे आपने एज ए स्टूडेंट आना है, आपने थाउजेंड ऑफ डॉलर लगाने हैं, आपने देख के आना है, और चाहे आपने किसी भी तरह का वीजा अप्लाई करना है, अपने जो प्लान्स हैं उनको उन हिसाब से ही प्लान बनाएं कि आगे जो आपकी एप्लीकेशन है वो बैकलॉग में ना फंसे। तो ये थी इंपॉर्टेंट अपडेट। उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छी लगी होगी। चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना और किसी भी तरह की वीज़ा फाइलिंग में हेल्प चाहिए, नंबर यहाँ पर फ्लैश कर रहा है, आप हमें कॉन्टेक्ट कर सकते हो। Thank you.